अफरोफ। अफरोफ। में अजीए रागे सिंगल रिशार्च चनलिष्ट और आपका स्वागत है हमारी वीकली सीरिज नेक्स्ट वीक बजार में क्या करें तो सबसे मेले बात करते हैं लास्ट वीक की लास्ट वीग जो वीक 13 प्रेज़ स्टार्ट वा था उस वीक में क्या क्या हुआ तो जन्वरी से मार्स तक अभी तक F.I.E. की सेलिंग चल रही थी लेकिन लास्ट वीक F.I.E. ने कुछ वाली की के सेग्मेंट में की है साथ ही साथ अब तक जो D.I.I.E. जन्वरी से मार्स तक खरीदारी कर रहे थे वह भी अब इस अप्रेल में अभी तक उन्होंने भी 23 क्रोड की विक्वाली कर दी है तो देखना होगा क्या यह सेलिंग कंटिनू रहती है या नहीं अब बात क वीक रहा निफ्टी के साथ से देख रहा है तो तो हमें लगता है कि निफ्टी में 94 के असपास एक अच्छा रेस्टेंस है अगर निफ्टी वह तोड़ता है और सस्टेन करता है क्लोजिंग बेस पर तो 9500-9700 तक के लेवल देख सकते हैं इस वीक में अधर्वाइस डाउन अब बात करते हैं नेक्स्ट वीक क्या होगा इस सॉरी इस वीक में क्या हो रहा हुआ 13 अप्रेल को मंदे को वर्ल मार्केट बंद थे लिगे इंडिया मार्केट उपन था 13 अप्रेल को ही इंडिया के CPI के नमबर आए जो कि 5.91 रहे जो कि येर और वे वेस्टे पिछली बा के WPI इंफलेशन के आक्रेवी आए जो कि 0.9 रहे पिछली बार के येर और के 2.26 के मुकाबले में इसका मतलब यह है कि WPI इंफलेशन है वो भी कम हो रही है अब 15 अप्रेल को साथ या बेंक अप कना रही एक मीटिंग थी जिसमें की पॉलिशी में कोई उनने इंट्रेस जो कि पिछली हफते जो फॉर्थ अप्रेल को जो भी खोल गुआ था उसमें 6.6 मिलिएं थे जो कि इस पर थोड़े से घटे और 11 अप्रेल को जो भी क्लोज गुआ उसमें 5.245 मिलिया रहे तो अब तक 22 मिलियन जॉब अनम्प्लाइब बेनिपिट्स के लिए एप्लिकेश को काफी लिक्विडिटी दी साथ ही साथ एनेच भी नावार और सिट्वी को काफी एक ची रिफैनेंसिंग के रिए तो एक आर्बी नेक स्टेप लिया अब बात करते हैं नेक्स्ट वीक की नेक्स्ट वीक 20 अपरेल को जब मार्केट खुलेगा तो सबसे पहले तो इंडिया म है 20 अपरेल को कहीं पार्शिली कुछ लॉक्डाउन को ओपन होने की घोशना जो की ती कुछ सटें क्रेस्टिक संसे साथ जिनमें की रूरल एग्रिकल्चर एसेंशल कम कमर्शिल एक्टिविटी साथ ही साथ आईट और आईट इनेवर सर्विसेज विद 50 परसेंट इस्टा सब्सक्राइब करेंगे 24 अपरेल को इंडिया अपने बैंक लोन ग्रोथ और डिपोजिट ग्रोथ के आँक्रे बेश करेंगा तो आज के लिए बस इतना ही हमारे चैनल टैक्स पर मेंद को देखते रहें मार्ट के अपडेट के लिए घर परी रहें स्वस्त रहें धन्यवा झाल